नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो श्रृंखला में। दोस्तों, आपको पता ही है कि हर महीने में दो पक्ष होते हैं, एक कृष्ण पक्ष और दूसरा शुक्ल पक्ष। और दोस्तों, दोनों पक्षों की ग्यारहवीं तिथि को एकादशी व्रत रखा जाता है। तो हर माह में दो बार और साल में 24 एकादशी व्रत होते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम व्रत जानेंगे varuthini ekadashi के बारे में। जी हाँ दोस्तों, varuthini ekadashi की तिथि कब है, varuthini ekadashi की पूजा विधि, varuthini ekadashi में क्या व्रत नियम करना चाहिए और varuthini ekadashi ka mahatva क्या है। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में एकादशी को तिथि को सबसे श्रेष्ठ माना गया है। एकादशी का जो तिथि है वो भगवान विष्णु को समर्पित होता है और एकादशी व्रत को varuthini ekadashi के भी नाम से जाना जाता है, जो कि वैशाख माह के कृष्ण पक्ष पर पड़ता है। इस बार varuthini ekadashi kab hai दोस्तों, उसकी डेट एंड टाइम क्या है? तो दोस्तों, varuthini ekadashi का व्रत 7 मई 2021 दिन शुक्रवार को पड़ेगा। इस दिन व्रत रखने और पूजन करने से सभी दुख दूर होते हैं और जीवन में शांति आते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं उनकी पूजा का शुभ मुहूर्त। दोस्तों, पूजा के जो शुभ मुहूर्त एकादशी तिथि आरंभ हो रही है वो 6 मई को दोपहर दो बजकर दस मिनट से आरंभ हो जाएगी दोस्तों, और समाप्त 7 मई 2021 को शाम तीन बजकर बत्तीस मिनट तक समाप्त हो जाएगी। जहां तक varuthini ekadashi की पूजा विधि, varuthini ekadashi की पूजा सामग्री और कथा के बारे में जानते हैं दोस्तों। varuthini ekadashi की व्रत विधि या पूजा विधि कहले दोस्तों तो दसवीं तिथि एकादशी के एक दिन पहले की शाम सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। एकादशी को सुबह उठकर स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण कर गंगा जल से चौकी को लेप ले और उसके बाद उस पर विष्णु की प्रतिमा अर्पित कर धूप दीप नैवेद्य से भगवान विष्णु की पूजा करे। भगवान विष्णु को गंध पुष्प अर्पित करे और साथ ही तुलसी अर्पित करे दोस्तों, और पूरे दिन व्रत रखे। द्वादशी तिथि को यानी अगले दिन सुबह स्नान करके पूजा करे और महा उपाय में दोस्तों ब्राह्मण को दान अवश्य करे। दोस्तों, ब्राह्मण को दान करना एकादशी तिथि का बहुत बड़ा उपाय है, जिससे आपकी सभी मनोवांछित इच्छा पूर्ति होएगी दोस्तों। दोस्तों, varuthini ekadashi पर भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है। जितना पुण्य कन्यादान और वर्षों तक तप करने पर मिलता है, उतना ही पुण्य varuthini ekadashi का व्रत करने से मिलता है।
दोस्तों, यह व्रत जो है गरीबी को दूर करता है। हम अपने गरीबी को कैसे दूर करें, हम अमीर कैसे बने? तो दोस्तों, Varuthini Ekadashi का व्रत करने से जीवन में आई वाली कष्टों और गरीबी जो है वो दूर होती है। घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य आता है और पापों का अंत होता है तथा मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों मेरे द्वारा दी गई ये छोटी जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।